आज हम देखेंगे आयत चित्र से जुड़ी एक मिथ्या धारणा। कुछ छात्र सोचते हैं कि एक दंड आलेख यानी बार ग्राफ और एक आयत चित्र यानी हिस्टोग्राम समान होते हैं। यदि उन्हें किसी जानकारी को आयत चित्र में निरूपित करने के लिए कहा जाए तो वे दंड आलेख बनाते हैं। दंड आलेख और आयत चित्र को समान समझना एक मिथ्या धारणा है। चलिए इसे दूर करें। यहाँ इस सारणी में दर्शाए गए आंकड़े यानी डेटा मार्च महीने में राहुल के गांव में पुस्तकालय में आने वाले विभिन्न आयु समूहों के पाठकों की संख्या दर्शाते हैं। रोहन ने इस सूचना को दंड आलेख के रूप में निरूपित किया तथा सोहन ने इस सूचना को आयत चित्र के रूप में निरूपित किया। इन्हें देखकर क्या आप दोनों में अंतर पता कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। दंड आलेख और आयत चित्र में समान आंकड़ों को अलग-अलग प्रकार से निरूपित किया गया है। दोनों प्रकार का निरूपण अपने-अपने स्थान पर सही है, लेकिन इन दोनों में अंतर देखा जा सकता है। जैसे एक दंड आलेख में दंडों की लंबाई प्रेक्षण की बारंबारता यानी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑब्जर्वेशन के समानुपाती यानी प्रोपोर्शनल होती है, यानी कि प्रेक्षण की बारंबारता दंड की लंबाई के रूप में निरूपित की जाती है। जबकि आयत चित्र में आयतों का क्षेत्रफल यानी एरिया ऑफ रेक्टेंगल्स वर्ग अंतरालों यानी क्लास इंटरवल्स की बारंबारता से समानुपाती होता है, यानी कि बारंबारता आयत के क्षेत्रफल के रूप में निरूपित की जाती है, न कि आयत की लंबाई के रूप में। इस तरह दंड आलेख में दंड समान चौड़ाई के होते हैं, जबकि आयत चित्र में यह आवश्यक नहीं। यदि वर्ग अंतराल समान चौड़ाई के होंगे तो आयतों की चौड़ाई समान होती है, लेकिन यदि वर्ग अंतराल समान चौड़ाई के न हो तो आयत भी समान चौड़ाई के नहीं होते। आयत चित्र सतत वर्गीकृत बारंबारता बंटन यानी कंटिन्यूअस ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए बनाया जाता है, इसलिए आयतों के बीच रिक्तता यानी गैप नहीं होती। लेकिन दंड आलेख विभिन्न श्रेणियों यानी कैटेगरीज की तुलना करने के लिए खींचा जाता है, जबकि आयत चित्र आंकड़ों का वितरण समझने के लिए खींचा जाता है। उदाहरण के लिए इस दंड आलेख में तीनों आयु वर्गों को एक श्रेणी के रूप में लिया गया है। विभिन्न आयु वर्गों के पाठकों की तुलना की जा सकती है। जैसे यहाँ सबसे अधिक पाठकों की आयु 20 से 40 के बीच है। यदि हम आयत चित्र में देखें तो हमें 10 से 70 तक के आयु में पाठकों की संख्या का वितरण ज्ञात होता है।
तो आज हमने देखी आयतचित्र से जुड़ी एक मिथ्या धारणा।